नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Digital Hindi pathshala चैनल में। कल हमने विद्यापति, अमीर खुसरो और पृथ्वीराज रासो पर बात की थी और आज हम पृथ्वीराज रासो पर आगे बात करेंगे। उससे पहले कुछ रिवीजन कर लेते हैं। कल हमने विद्यापति की पदावली के बारे में पढ़ा था कि विद्यापति की पदावली मैथिली की रचना है और विद्यापति ने दो अवहट्ट की रचनाएँ की हैं, जिनमें है कीर्तिलता, कीर्ति पताका। और विद्यापति ने अपनी रचना कीर्ति लता को कहानी कहा है। ये सब बात हमने की थी कल। कल हमने पढ़ा था कि पृथ्वीराज रासो को सर्वप्रथम डॉक्टर वूलर ने अप्रमाणिक घोषित किया है। आज हम पृथ्वीराज रासो पर आगे की चर्चा प्रारंभ करते हैं। पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक किन किन लोगों ने माना है? तो इसमें सर्वप्रथम आते हैं रामचंद्र शुक्ल, देवी प्रसाद, कविराज, श्यामलदान, गौरीशंकर हीराचंद ओझा, डॉक्टर रामकुमार वर्मा और वूलर। ये लोग जो है पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक मानते हैं। पृथ्वीराज रासो में उनहत्तर सर्ग हैं, जिन्हें समय कहा जाता है। तो पृथ्वीराज रासो में कितने सर्ग हैं? उनहत्तर। यदि आपसे पूछा जाए कि पृथ्वीराज रासो को रामचंद्र शुक्ल ने प्रमाणिक माना कि अप्रमाणिक माना या अर्ध प्रमाणिक माना, तो आप चुन सकते हैं कि पृथ्वीराज रासो को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अप्रमाणिक माना है। अब हम आगे की चर्चा कर लेते हैं कि पृथ्वीराज रासो को किन किन लोगों ने अर्ध प्रमाणिक माना है। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है और मोहन सिंह ने भी पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है, ऑप्शन दिए जाएं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो आप लोग चुन सकते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है। अब आगे बात कर लेते हैं कि पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक किन किन लोगों ने माना है। श्याम सुंदर दास, मिश्र बंधु, कर्नल टॉड, मोहनलाल, विष्णुलाल पांड्या, मथुरा प्रसाद दीक्षित, मोतीलाल मनेरिया। तो इन लोगों ने पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक माना है। किन किन लोगों ने प्रमाणिक माना है? श्याम सुंदर दास, मिश्र बंधु, कर्नल टॉड, मोहनलाल, विष्णुलाल पांड्या, मथुरा प्रसाद दीक्षित, मोतीलाल मनेरिया। तो आपसे पूछा जा सकता है कि श्याम सुंदर दास ने पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक माना है, अर्ध प्रमाणिक माना है, अप्रमाणिक माना है। तो आप लोग चुन सकते हैं कि श्याम सुंदर दास ने पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक माना है।
आप लोग इन तथ्यों को जरूर याद कर लेना कि पृथ्वीराज रासो को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अर्ध प्रमाणिक माना है। पृथ्वीराज रासो को श्याम सुंदर दास मिश्र बंधु ने प्रमाणिक माना है। पृथ्वीराज रासो को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अप्रमाणिक माना है। पृथ्वीराज रासो को सर्वप्रथम वो डॉक्टर वूलर ने अप्रमाणिक घोषित किया है। तो ये कुछ पॉइंट है, इन्हें आप लोग याद कर लेना। अब हम आगे की चर्चा करते हैं, रासो शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन से मानी है और गारसा तासी ने रासो शब्द की उत्पत्ति राजसूई शब्द से मानी है और हरप्रसाद शास्त्री ने रासो शब्द की उत्पत्ति राजयस से मानी है। नरोत्तम स्वामी ने रासो शब्द की उत्पत्ति रासक से मानी है। नंद दुलारे वाजपेयी ने रासो शब्द की उत्पत्ति रास से मानी है। यदि आपसे पूछा जाए कि रसायन से रासो शब्द की उत्पत्ति मानी है, ऑप्शन दिए जाएं हरप्रसाद शास्त्री, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, नंद दुलारे वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल। तो आप लोग चुन सकते हैं रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल ने रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन से मानी है। आगे चर्चा कर लेते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो को तथा हिंदी का प्रथम कवि चंदबरदाई को माना है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसने माना है, तो आप लोग आप बता सकते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। और हिंदी का प्रथम कवि कौन है? चंदबरदाई है। किसने माना है चंदबरदाई को हिंदी का प्रथम कवि? तो आप लोग बता सकते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ये तथ्य आप लोग याद कर लेना। अब हम आगे नाथ साहित्य पर चर्चा करते हैं। नाथ पंथ का प्रवर्तक गोरखनाथ को माना जाता है और गोरखनाथ के गुरु का नाम मत्स्येंद्रनाथ या मच्छेंद्रनाथ था। गोरखनाथ के गुरु मत्स्येंद्रनाथ कौल साधक थे, मतलब मत्स्येंद्रनाथ को कौल साधक माना जाता है। मत्स्येंद्रनाथ का वास्तविक नाम विष्णु शर्मा था और इनका पूरा नाम जो था पिप्पली देव था। आपसे यदि कभी पूछा जाए कि गोरखनाथ के गुरु मत्स्येंद्रनाथ का वास्तविक नाम क्या था, तो आप लोग बता सकते हैं विष्णु शर्मा और इनका पूरा नाम पिप्पली देव। और यदि गुप्त नाम कभी पूछा जाए तो मत्स्येंद्रनाथ का गुप्त नाम भैरवानंद था।
ये आप लोग याद कर लेना। अब हम आगे गोरखनाथ की रचनाओं पर बात कर लेते हैं कि गोरखनाथ की रचनाएं कौन कौन सी है। इनकी रचना है गुरु महिमा, इंद्रिय निग्रह, प्राण साधना, वैराग्य, कुंडलिनी जागरण, शून्य समाधि। और इनकी अन्य रचनाएं और भी हैं। आत्मबोध, ये भी गोरखनाथ की रचना है। ज्ञान तिलक है, शब्दी है, पद, प्राण संकली, ये सभी गोरखनाथ की रचनाएं मानी जाती हैं। गोरखनाथ द्वारा रचे ग्रंथों की संख्या चालीस मानी जाती है, किंतु पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने केवल चौदह ग्रंथों को ही प्रमाणिक माना है, जिनमें हमने अभी चर्चा की शब्दी, पद, प्राण संकली, शिष्या दर्शन, आत्मबोध, मच्छींद्र, गोरखबोध, ज्ञान तिलक इत्यादि। और डॉक्टर बड़थ्वाल ने गोरखबानी नाम से गोरखनाथ की रचनाओं का संकलन भी किया है। आगे चर्चा कर लेते हैं। नाथों की संख्या नौ मानी जाती है। नाखों नाथों की संख्या यदि आपसे पूछी जाए कितनी है, तो नाथों की संख्या नौ मानी जाती है, जिनमें है नागार्जुन, जड़ भरत, हरिश्चंद्र, सत्यनाथ, भीमनाथ, गोरखनाथ, चरपट, जलंधर और मलयार्जुन। यदि आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन नाथों की परंपरा से नहीं है और ऑप्शन दिए जाएं नागार्जुन, जड़ भरत, हरिश्चंद्र, डोम्बिपा, तो आप चुन सकते हैं कि डोम्बिपा ये जो है नाथ परंपरा से नहीं है। बाकी नागार्जुन, जड़ भरत, हरिश्चंद्र ये नाथों की परंपरा से हैं। नाथ पंथियों को कनफटा या दर्शनी साधु भी कहा जाता है। ये तथ्य आप लोग याद कर लेना कि नाथपंथियों को कनफटा या दर्शनी साधु भी कहा जाता है। नाथ पंथ को गोरखनाथ पंथ, योग संप्रदाय, अवधूत संप्रदाय आदि नामों से जाना जाता है। तो ये आप लोग याद कर लेना कि गोरखनाथ पंथ, योग संप्रदाय, अवधूत संप्रदाय ये सभी नाथ पंथ के अन्य नाम हैं। नाथ योगी मेखला, श्रृंगी, सेली, गुदरी, खप्पर, कर्णमुद्रा, बाघंबर, झोला आदि चिन्ह धारण करते हैं।
इस पंथ का प्रचार पूरे देश में था, किंतु उत्तर भारत में राजस्थान व पंजाब में इनका प्रसार अधिक था। तो नाथ योगी मेखला, श्रृंगी, शैली, गुदरी, खप्पर, कर्णमुद्रा, बाघंबर, झोला आदि चिन्ह धारण करते हैं। इनका साहित्य जो है विशुद्ध रूप से साधनात्मक है। नाथ पंथियों का साहित्य विशुद्ध रूप से साधनात्मक है। इनका प्रभाव मुसलमानों पर भी पड़ा। हिंदी के परवर्ती संत काव्य को नाथ पंथी साहित्य ने गहरे रूप से प्रभावित किया है। इनमें जन सामान्य की बोली में धार्मिक पाखंड, जाति प्रथा, मूर्ति पूजा आदि का तीखा खंडन मिलता है। ये हठ योगी भी कहे जाते हैं। हठ योगियों के सिद्ध सिद्धांत पद्धति ग्रंथ के अनुसार हा का अर्थ है सूर्य तथा ठा का अर्थ है चंद्र। इन दोनों के योग को ही हठ योग कहते हैं। नाथपंथी हठ योग की साधना द्वारा शरीर और मन को शुद्ध करके शून्य में समाधि लगाकर ब्रह्म का साक्षात्कार किया करते थे। कबीर आदि कवियों पर इनका विशेष प्रभाव था। तो हम लोगों ने गोरखनाथ पंथ पर बात कर ली। में देख लिए नाथों की संख्या कितनी है, गोरखनाथ की रचनाएं कौन कौन सी हैं और गोरखनाथ के गुरु का क्या नाम है। अब हम आगे बात करते हैं आदिकाल की प्रमुख उक्तियों के बारे में। पहली उक्ति है, बारह बरस लौ कुकुर जीवे अरु तेरह लौ जिए सियार, बरस अठारह क्षत्रिय जीवे आगे जीवन को धिक्कार। ये किस कवि की पंक्तियां हैं, ये आप लोगों को बताना है। बारह बरस लौ कुकुर जीवे अरु तेरह लौ जिए सियार, बरस अठारह क्षत्रिय जीवे आगे जीवन को धिक्कार। ये पंक्तियां परमाल रासो के रचनाकार जगनिक की हैं, आप लोग याद कर लेना। आगे बात करते हैं। पुस्तक जल्हड़ हथ दय चली गज्जन नृपकाज, ये पंक्तियां किसकी हैं? पुस्तक जल्हड़ हथ दय चली गज्जन नृपकाज, तो ये पंक्तियां जो है चंदबरदाई की हैं। पृथ्वीराज रासो का अंतिम भाग चंदबरदाई के पुत्र जल्हड़ ने लिखा है, उसी के संबंध में ये उक्ति है। यदि आप लोगों ने अभी तक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। जो लोग नए जुड़े हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लें। अब आगे हम चर्चा करते हैं।
नाद न बिंदु न रवि शशि मंडल, चियरा अ सुहावे मोकल। तो ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति है सरहपा की। अब हम दूसरी पंक्ति पर बात कर लेते हैं। जी ही मन पवन न संचरई, रवि शशि नाह पवेश, तहि वट चित्त विषाम त करु, सरहे कहिए उवेश। तो ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति भी सरहपा की है। जी ही मन पवन न संचरई, रवि शशि नाह पवेश, तहि वट चित्त विषाम करु, सरहे कहिए उवेश। ये पंक्ति सरहपा की है, आप लोग याद कर लेना। अब हम आगे पंक्तियाँ देख लेते हैं। नाथ निरंजन आरती गाऊं, गुरु दयाल आज्ञा जो पाऊं। ये पंक्ति भी गोरखनाथ की है। नाथ निरंजन आरती गाऊं, गुरु दयाल आज्ञा जो पाऊं। दूसरी पंक्ति है गोरखनाथ की। नौलख पातर आगे नाचे, पीछे सहज अखाड़ा, ऐसे मन लय जोगी खेलें, तब अंतर बसै भंडारा। हसीबा खेलिबा रंग काम क्रोध न करिबा संग, हसीबा खेलिबा गईबा गीत, दृढ़ कर राशि अपनाम चित्त। ये पंक्तियाँ किसकी हैं? गोरखनाथ की हैं। ये गोरखनाथ की पंक्तियाँ आप लोग याद कर लेना। आगे थोड़ी और चर्चा कर लेते हैं। अगली पंक्ति है, पैदल के संग पैदल भिड़गे और असवारन से असवार, हौदा के संग हौदा मिलगे, हाथिन अड़ो दांत से दांत, सात कोस लो चले सिरोही, चारों तरफ चले तलवार, पैग पैग पर पैदल गिर गए, उनके दुई दुई पैग असवार। ये पंक्ति जो है किसकी है? तो ये पंक्ति है जगनिक की। युद्ध का वर्णन करते हुए जगनिक ने ये पंक्तियाँ लिखी हैं। पैदल के संग पैदल भिड़ गई और असवारन से असवार, हौदा के संग हौदा मिल गई, हाथिन अड़ो दांत से दांत, सात कोसलो चले सिरोही, चारों तरफ चले तलवार, पैग पैग पर पैदल गिर गए, उनके दुदुई पैग असवार। ये पंक्तियाँ और इनके रचनाकार आप लोग याद कर लेना। हम लोगों ने आदिकाल पर चर्चा कर ली है। अब हम आगे भक्ति काल पर बात करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।